ओके जर्या बालम आवो साथ भंदारो मारे बेश जैपूर ये सुनके आपके मन में क्या आता है? वोई ना? पिंक सिटी, हवा महल और सड़क पर चलते हुए उंट पर मॉन्यूमेंट्स और अनिमल्स तो दुनिया में हर जगा मिल जाते हैं तो ऐसी क्या बात है जैपूर में कि दुनिया भर से लोग साल पर साल भारी तादाद में यहां आते हैं? मुझ से पूछें तो असली खासियत है यहां के लोग जिनकी कहानिया टूरिस्ट के लिए बन जाती है एक खूपसूरत नजराना अब चाहे हम बात करें उट की सवारी की या रावत की कचोडी की बापू बजार के बंधेज दुपटो की या महलों के सामने हो रहे कटपुतली तमाशों की एक बात जो सदियों से राजस्तान के बारे में मशूर है वो है उसकी साहसी औरतें जो अपनी शान भी रखती है और ताकत भी तो आज हम मिलेंगे एक ऐसी हिमती लेडी से जुन्होंने अपने हुनर से जैपूर आने वाले टोरिस्त के दिलों में अपनी जगा बना ली है जब इंसान मन्जिल पर खड़ा हो तो बीतख हो और रास्ता काफी आसान नजर आता है आज हम मिलने वाले हैं सीमा जी से जो एक बहुत ही जानी मानी होम शेफ है यहां जैपूर में और वो अपने घर पर बहुत अमेजिंग खाना बनाती है और टोरिस्त को अपने घर पर बुला कर खाना बनाना भी सिखाती है हमारी एक कॉंजरवेटिव इंडियन ससाइटी से लड़कर सीमा जी आज एक इस्टैबलिश्ट इंडिपेंडेंट होम शेफ है और उनकी ये इंट्रिस्टिंग कहानी हमें दिल्ली से खीच कर जैपूर तक ले आई आज वो हमारे लिए बनाने वाली हैं जैपूर का मशूर दाल बाटी चूर्मा और गट्टे की सबजी और हाँ गाईज आज हमारे पास आपके लिए एक क्विज भी है तो मेक शूर के आप ये पूरा वीडियो एंड तक देखें क्योंकि आज आज आप जीत सकते एक उशा अप्लाइंस भी So anyway, stay tuned till the end और हम चल रहे हैं सीमा जी से मिलने और चलिए जानते हैं उनकी कहानी को अरिपोनी नगरोबी डिभी डिभी डिड़ी तक पूराण है तक पूराण हो अच तो सिमा जी पहले मुझे अपने बारे में कुछ मेटाईगे लुख कुछ मताईगे है I was born in Jaipur, brought up in Gujarat, and did my high school from Maharashtra अच्छा तो एक काफी लंबी जॉर्नी करके यहां तक आई हो बट एक बहुत ही ज्यादा पैमपर्ड डॉर्टर सी जिसने कभी घर पे काम नहीं किया सीमा जी आपका यह काम शुरू करने का में नेम क्या था अपनी पहचान बनाना और वो तो आप करी चुकी है सीमा जी की पहचान यहां तक है गाइस मैं आपको बताओ वी इतनी अमेजिंग शेफ हैं कि दुनिया भर से लोग आते हैं उनके हाथ का बना खाना खाने इन फैक कोरिया तक से लोग आ चुके यहां पर उनके घर्प का बना राजिस्थानी खाना का नहीं है कोरिया से लोग घूमने आये थे क्योंकि जैपूर एक टूरिस्टी है तो तूरिस्ट का फुटफॉल यहां पर बहुत है है वैसे यह बात है जैपूर में बहुत ज्यादा टूरिज्म है इन फैक आइस आपको क्या लगता है दिली जैपूर आग्रा यह जो गोल्डन ट्राइंगल है इसमें सबसे ज्यादा कहां आते हैं हमें कॉमेंट करके जरूर बिताये ओके तब मैं भी कुछ सीख लूँ आपसे है ना जाइस चलो अब आज बनाते हैं गट्टे की सबजी पहले गट्टे की तयारी कर लेते हैं इसे हाथ से कातना वाट चाकु से चॉपर में डाल देना तो इजी आपका काम आटे में हमने बेसन और तेल अजवायन नमक तब इसे थोड़ी सी सौंफ डालेंगे और थोड़ी काली मिर्ष भी डालेंगे तो मारा आटा अल्मूस्ट रेडी है यस अल्मूस्ट ड़ने रग देते हैं पानी बॉल करने रग देते हैं जी और एक तरफ हम घटे की तयारी कर लेंगे और ये फायदा है चार चुले वाले गैस का नहीं होता तब इसकी ग्रेवी के लिए हम इसमें गी डालेंगे टाला अगे तहीं में अभं सारे मसाले में लाएंगे अगे डाली लाल मिर्च ओ कूब सारी लाल मिर्च यहा पता चलना चाहिए अगे लाल मिर्च मसाले तब तक मैं इनको रोल जाओ जाओ जी कर लीच आप इनको रोल अब हमारा घी गरम होगे है तो हम इसमें डालेंगे अध्रक लसन को हम छोड़ेंगे नहीं क्योंकि यह जली जल जाएगा अगे लागी में है एका दू लांग डाल देंगे और क्यू अब हम यह गट्टे डालेंगे इसके अंदर नहीं पानी बिल्कुल बॉइल दे मेरा डिजाइनिंग की तरफ बहुत ज्यादा इंक्लिनेशन था अच्छा शुरू भी किया था कॉलेज भी गई थी लेकिन मीनवाइल एंगेजमेंट हो गई शादी हो गई तो जैसे मैंने क जब जो आता गया वो एकसेप्ट करना पड़ा चॉइस नहीं थी तो उस वक्त उसे मान लिया फिर यहां आकर लेकिन कोशिश कभी नहीं छोड़ी अब हम यहां पर अपने पाटी की तयारी कर लेते हैं यह हमने आटा लिया है और उसमें मोटा आटा भी डाला है अच्छा तब मोटा आटा ना होने पर हम सूजी भी ले सकते हैं इसमें हम डालेंगे नमक अजवाएं मिठा सोड़ा थोड़ा सभी और जिसके विना राजसानी फूड हमेशा इंकंप्लीट है और बातिया तो बिलकुल दो बाती को बनाते कैसे हैं और इजनली बाती बनती थी कंडो पे या कोईले पे लकडी पे उसका स्वाधी अलग होता है लेकिन आजकल वो पॉसिबल नहीं है घरो में जलाने चूले और इसके आगे बैठे रहना उसके ताब पे सेखना तो वो कमर्शियली कहीं लोग करते हैं बट प्रैक्टिकली घरों में यह पॉसिबल नहीं तो हम बढ़े उसकरेंगा मारा OTG अचा जो हमारे काम आसान कर देगा यह हमारे पाट dzięki आठा लग्भक तेयार है तो मैं प्रियेट कर दू हान को हमें पीध किनए पर हैप आवने ट़ै्टिव डाल क्रुआ के अवे ट्रीकस की लिए हुप लेंगे नहीं टुमातर चाहिए नहीं इन्हे छॉप कर लेंगे ऑलेंगे, चॉप पॉया या ब्लेंट करने इसको हमें अचे चालेंज जॉप्त आये, क्योंकि बच्चे भी हो गए थे और रिस्पॉन्सिटी इस बहुत ज्यादा थी तो घर से बाहर मूब आउट करके नहीं कर सकते थी कि घर से लोगों को कन्वेंस करना कि आप बाहर जा रहे हो काम करने तो लगता था यह वेल आफ तो आपको जरूरत क्या है तो लोगों को यह समझाना कि जरूरत नहीं होता है अपनी पहचान बनाना ज्यादा समय लगता है दीरे दीरे लेकिन जब आपका किसी चीज की तरफ इंट्रेस्ट होता है तो आप उसमें पूरी महनत लगन से लग जाओ तो अब यह हमने गटे उबाल के ठंडे करके काट लिये हैं इनको हम अब अब अपनी ग्रेवी में डाल देंगे इसे हमें पात दस मिनट अब अब आपके आपके लिए पाने जाओ तो यहां आई देखा वेया खाना भी बनाना पड़ेगा सब कुछ करना पड़ेगा आपके आपके जो मेरी दो भावियां थी उन्होंने पूरा मम्मी से ही इसी खा मैतर इनलों से जठानिया मेरी और जब मुझे कहा गया बनाओ तो वो एक दम से दख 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 भी होती है और यह कहा नहीं जाता कि नहीं नहीं आता शुरू किया भगवान का नाम लेके कि चलो भई करते हैं बद अच्छा बन गया इन फाक्ट मेरा बेटा मुझे हमेशा कहता था कि ममा आप जरूर कुछ करोगे आप एक दिन बहु कि अगर बच्चे आप में बिलीव कर सकते हैं तो इवन यू शुद बिलीव इन यॉर्स तो यह हमारा गट्टे का पानी है वाव तो कि अगर बहुत प्राउड फील होता है कि आप घर से भी एक इंसान कुछ अगर सोचता है तो यहां तक पहुँच सकता है कुछ भी कुछ जाए मुझे सुल जाए मुझे वर्खा कि यह पूने क्यूं मैं काए मुझे ले जाए मुझे अभी सब किती देर में तयार हो जाएगा मैं सब रहा नहीं जा रहा है तो इसे हम अब टेबल पे लगाएंगे अरीज़ बहुत लग रही है देख खुश्बू से आपको भूख लग रही है तो इसमे में भी ऐसा होना चाहिए कि देख के आपका खाने का मन करें अबसलुटली राइट अच्छी प्रेजिशन इस सो इंपॉर्टन उसे सारा काम होता है तो आप कैसे सब करते हैं अपना खाना गेस्त को हम अपना खाना उन्हों को होमली फील कराने कि लिए बिल्कुल जैसे हम घर पे खाते हैं वैसे ही लगाते हैं वो लोग अपने आप लेते हैं जैसको जातनी जो चीज लेने से सर्फ अपना यू शुच्छ फिल आप अपना जोचीच वह और ले देम एंजोई एक न्यू अजोए एक लिए अटने कर लीचाना आपका a a hi everyone welcome to india how are you all good perfect so okay lovely we have been preparing amazing meal for you all day a traditional local rajasthani meal some amazing dishes how has your day been yes good thank you what all did you see today hava mahal it was good oh hava mahal lovely hello this is our chef for the day Sima ji How are you all? Okay. So, let's have food now? Awesome, everyone's hungry, right? Okay, let's eat. It's amazing. I made everything. Please, why not? Pallav made everything. Please come. Please join us. Come on. Guys! Rukhye! Just like I said, this video's end is a very exciting contest, so make sure you watch the video till the end. I feel very hungry, so let's go! So, now I'll show you how to eat this. So, this is clarified butter. Ghee? Ghee. Okay, and that you put on your bati. And now this dal, put it on this. So, how do you guys like it? Thank you. Oh, it's very good! Thank you so much for preparing this. Thank you for coming over. Now, let's eat this. Okay. Let's go with Jaipur. Definitely. Let's go. Then we'll go to Jaipur. Absolutely. We'll do it with Jaipur. Actually, it's very necessary. And now, guys, it's contest time. It's a very easy contest. Just tell us your version of the dal bati churma recipe. And you can beat Usha's on-the-go blender. Also, make sure you follow Hashtag UshaCook and Hashtag UshaCookOfficial. And today, what we've made with Seema Ji, we'll check the recipe in the description below. So, let's go Seema Ji. Sit down. No, you can enjoy it. How do you do? No, you can enjoy it. No, you can enjoy it. Look guys, I'm coming on holiday. So, I'll have fun. Let's go! How are you looking for the world? How did you reach Seema Seeti to come? Through Authentic. Authentic is a platform that's for Home Chefs. जो उन्होंने होमशेफ्स को एक जगा दिये कि आप अपना खाना बनाईये लोगों तक तो अनलाइन है सब कुछ उसका ओके